इसे के साथ अगले कॉलर हैं बात कर लेते हैं बरेली से हैं सोनी जी स्वागत है आपका हालो अलेकुम अलेकुम सलाम आपका सवाल जी मेरा सवाल मुझे हाकी मियूते खाली बात करती है बस बात कर लीजी किस से बात करनी है सोनी इंसे बात करनी है अश्लाम और दौल वालिकुरी अनसे बात करनी है उससे बात करनी है ? मुझे आपसे बात करनी है in пол क्या वरता हूं मैं इस מी छोटी सी थी जब से में स्ताहि कर रहे हूँ इस बढ़ी होगे लेकिन आज मैंसमों कभी ons भात क WhatsApp अब कर वगुए अच्छा जी मैं आपको बताने सक्टी कि निवरी मिझे खुशी हुई सौनी आपकी रियल खुशी जो है मैंने आपका जो भी निस्खा बनाया आपनी अमझी के लिए हुटी हमेशा इसे साइडा मिक्रामनी को और सारी लोग इस्तिमाल करते हैं अब का बेट सा वह आप बनाते हैं विरा अग्माइन वाला और में वहां सारी बापे लेगे लिए आप से नहीं कर सकते लेकिन बस मुझे यह सुशी हो रहे हैं कि मेरे आप से बात हो गए और मुझे पूशना है जो सफिस्तान है वो क्या लिसोरे का पत्ता है सफिस्तान लिसोरे को कहते हैं लिसोरे का पत्ते को नहीं लिसोरा आप दुकान पर पूशेंगे तो वो एक गोल गोल सा हल देगा जो उसी को लिसोरा बोलते हैं और कोई सवाल आज आप देखी एक तो गवा हो जाईए कि लाइव शो आता है नहीं तो आपने जिस जिस से कहा हो कि लाइव नहीं आता उसको सब को बूलना पड़ेगा कि लाइव आता है और कोई सवाल हो तो आज कर लीजे पता नहीं फिर सौनी क्या करती है आप हमने अभी तो कुछ नहीं कर नहीं हो पड़ती है पड़ती है शादी हो गई अच्छा अज कुछ बात कर लिए आपको सारा टाइम दिया जा रहा है अच्छा थी करेंगी और भी लोग बीज कर रहें चाले बहुत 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 शुक्रिया सोनी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए माम देखी दर्श को यही तो सिहत और जिन्दगी कारेक्रम की खासियत है कि यहां पे आप लोग इमोशनली इतने जादा अटाश हैं और आप लोगों की जब कॉल लगती है आप हकीम साहब की जब आवास सुनते हैं तो आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है क्योंकि आप महीने से सालोसाल इंतजार करते हैं हकीम साहब से बात करने के लिए वेशक दर्श को मैं भी यह कहना चाहूंगी कि हम लोग इंतजार करते हैं बहुत मुश्किल से हमें हकीम साहब का वक्त मिल पाता है पोशिश लगतार यही रहती है कि बहुत सारे कॉलर्स हकीम साहब से बात कर लें लेकिन समय की समय सीमा होत कर सकते हैं आई ये बात कर लेते हैं कुछ और कॉलर से हमारे साथ अर्जुन है MP से स्वागत है अर्जुन जी अर्जुन जी सवाल था हमारी धरम बचने के लिए उनको लिवर में प्राब्लम है जाज कराने पर पता चला कि उनको हेपर टाइटी की सिकायत जाज माया सर तो डाक्टर उनको एक गोली रोज ठाने को लिए देते हैं रेपर टाइटी पी के लिए उनको एसे ड़िटी बहुत बनती है सर और पूरे मुव में मतलब चाले चाले रहते हैं और उत्ते से तभी उनकी उम्र है त्रियालिक साल पोटी तरी तरी चीक आदी कि ऐसे खायर लखी है उनका और जो दवाए डॉक्टर दे रहे हैं वो दीजे लेकिन एक दवा आती है एक जड़ी है और बड़ी अजीब सी है वो जैसे क्या बता हूँ बाहर से तो सफेज सफेज होती है अंदर से हरी होती है और इसे कहते है कुटकी आप समझ लीजे कुटकी आप लिख लीजे कुटकी लीजे ऐसे सो ग्राम के खरीब खरीद लीजे और गौन मौरिंगा सो ग्राम इन दोनों को पौडर बना लीजे गौन मौरिंगा सफेज वाला लेना और कुटकी बहुत कड़वी होती है कुछ ज़्यादा कड़वी होती है पहले मुह में रखो तो कड़वी ने लगती लेकिन बहुत देर तक रखो तो बहुत ज़्यादा करिए दो चुटकी मतलब समझ लीजे आदा गिराम या उससे कुछ ज्यादा होता है और पानी पिला दिया करिए ऐसा आप दिन में दो खुराग दे सकते हैं और महीना दो महीना उन्हें किलाईए आसर नजर आ जाए तो फॉरण फोन करके अगर हमसे भी बात नहों सके तो हमा कि रहनुमाई ले सकते हैं इसे के साथ निखिल है अगले कॉलर स्वरूप नगर से स्वागत है आपका निखिल जी हालो हान जी बोलिए प्रश्म किया है आपका सर मेरे डिस्क में दिकत है डिस्क में तो एक साल पैले होगे थी सर ल3-L4 में तो फेर मतलब बैग बैग में दर्द रहता है अब सर मैंने थोड़ा बजन वगेर उठा लिया थी तीन चार महिने से फिर मेरे L4-L5 में भी होगे अब मेरे उल्टी टांग में सुन पन रहता है और गोटे यहां से कटकता रहता है तो सर अब मैने ठरपी करवाई थी मतलब 60-70% आराम होगे लेकिन अगर अब यह एक्सराइज नहीं करूं तो वही दर्द हो जाकता है और अब सर सर्वाई कल की मतलब उल्टा कभी सुन रहे हैं लग्या सर्वाई कल में भी दिक्कत आवी सर्वाई नाड़ उमर बता दीए अपनी आयू आयू कितनी है एक्सराइज अरे आप तो बहुत ज़्यादा कम उमर हैं आप देखो एक तो वजन उठाना बिल्कुल छोड़ दें यह तो यह बार बार होगा आपको और कैप्सूल टी केर कैप्सूल टी केर सुबह शाम खाने के बाद खाएं और जहां तक हो सके यह ट्वाइलेट का इस्तेमाल करें वजन उठाना बिल्कुल छोड़ दें बहुत कम उमर हैं अभी आप ठीक हो जाएगे गर जादे उमर तक ही रहा तो यह आदमी को बहुत खून के आंसर उलाता है इतना मर्ज बढ़ जाता है यंग बच्चे जल्दी ठीक होते हैं जल्दी ठीक हो जाएं तो तीन-चार महीने दवा खाना वोजन उठाने की सबसे बड़ी पावंदी है आप पर चलिए चातिसगर से अगले कॉलर है किलेशवर जी हमारे साथ स्वागत है आपका जी सर्थ जी बोलिए एच क्या है उनकी क्या दर्द होता है सर में बहुत दर्द रहता है दवाईयां खाती है तब भी असर नहीं है तदिके इस उमर में और इस वक्त में सबसे ज़्यादा बीमारी जो पाई जा रही है वो सर्वाइकल की है और यह कमों लोगों को भी होता है लकि यह एकसरسाइज यह उनको दो तीर मिनट रोस करनी है चाय quienरें करके करें ऐसे case करते रहें हो सकता है दवा की भी जरूत नहीं पड़े जो दवा खारें काते रहीं और उससे भी नहीं हो तो पिर आप एक बार उन्हें खिलाया करें लेकिन एक्सरसाइज दस दिन से पहले बद ना करें दस दिन में अगर कोई रिजल्ट आ जाए तो यह हमेशा अपने एक्सरसाइज जरूर किया करें गौलियर से अगले कॉलर मिसिस अगरबाल स्वागत है आपका नमस्ते मैंनम नमस्ते अजिल्ट आजी rank मेरी सिर्में रींडम बहुत जाड़ा हो रकी और बहुत बाल घरते हैं अगिन यहास ऑर खुजली भी हो रकी यह सिर्में बहुत जाड़ा तीक है तीक है आप देखे़ें कि जो महिलाएं गहर पर दूद मैंसे बालाई यह बलाई मै से जो घी निकाल लेते हैं यह घी आप रोजाना अपने लगाये करिए चाहें तो रात को लगाएं और सुब़े को वाश करदे या सुब़े लगालिया करें रात को वाश करदे ऐसा आप एक हफते तक करें तो यह आपकी परिशानी ठीक बना मुम्किन है ये बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत है आपका मेरा बाल तोट रहा था सके दिवारे में पूछना था सरका अच्छा है अच्छा है अच्छा है निगे ठीक कर लीजे बाल ठीक हो जाएंगे एक निगे आपके दोने चीजे़ा पाका काम करेगा य partner ये आमला दोसो गराम आमला सुका मिलता है दोसो गराम सोफ दोसो गराम मेठी दोसो गराम ठीक है सो गराम नमक जैतूल ये नमक जैतूल एक सफेज रंग का नमक जैसा दिखने वाला रसाइन है जैतून का रसाइन कहते हैं या एस्टेक जैतून कहते हैं या नमक जैतून हम आसान जबान में कहते हैं सो जिट सो ग्राम से मिलाकर पॉर्डर बना है सुबा आधा चम्मच शाम खाया करें पानी से आप देखेंगे यह आपके पेट के साथ दिमाग और बालों की भी खवर लेता है पंजाब से अगले कॉलर प्रेम कुमार जी स्वागत है आपका पूछी सवाल लेकिन अपने टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए बेटे का आइक्यू कम है कितना वर्ष का है बेटा टीफा है तींवी तीन शाल का बच्चा है आप ये आई क्यू कैसे देख रहे हैं है आपस का artık अदिगए दो दो अक्रोड रोजना के लाय कर ये । अस डिस किश्मिश के साथ पांच सुबा पांच शाम पांच किश्मिश एक अखरोट सुबा और ऐसी शाम को अखरोट जो छिलावा नहीं घर में तोड़ के खिला है तो यह इलाज है एक माजून अखरोट प्राश भी आती है वो अधाधा चम्मच भी खिरा सकते हैं दूद के साथ बच्चे के बिलिंट होना इंशालला मुश्किल नहीं है नेक्स्ट कॉलर नरेज जी राजिस्थान से स्वागत है आपका पेश में लेट नहीं होती है घुटनों में दर दे मोशन पास नहीं होता है खुल के और पैरों में दर दे मोशन के लिए दो नुसके बता रहा हूं अगर आप लिख लिए तो बहुत अच्छा है यह रिकॉर्ड कर लें मेरी आवाज दोनों बाते की हैं आपको बात समझने में असानी हो जाएगी 200 ग्राम आंवला सुका मिलता है 200 ग्राम आंवला 200 ग्राम मेथी 200 ग्राम सौफ लें और इसको पॉर्टर बना लें 100 ग्राम उर्जिकल से मिल लगा अगर लेकर मिल जाएगा नमक जैतुन इस सफेज रंग का एक नमक जैसा दिखने वाला रसाइन है जो नमकी नहीं होता सो ग्राम ले लें इसमें मिलाकर पाउडर बनाएं और अदा अदा चमच सुबा शाम खाया करें पर देखते हैं कि आपको कैसे मोशन नहीं होता और ये पेट के निजाम के लिए बहुत अच्छा है इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा है लिवर के लिए बहुत अच्छा है किड्नी के लिए बहुत अच्छा है और दूसरा नुसका आप लिखें कि कौन सियाह मिल जाए तो आधाधा गिराम सुबा शाम खाएं और पानी से या बगार चर्बी के दूस से या रईस हैं तो जूस से खाएं आपको यह सौ गिराम भी अगर बिल जाए तो खतम होने से पहले आपको रोग मुक्त कर सकता है पहले कॉलर है केडी च्छाबडा जी मंडिली से स्वागत है आपका नमस्कार किस चीज की बीप हाई रहता है लो रहता है हाई रहता है जी हाई एक सा सकतर अस्टी पे पहुंच जाता है जी आपके एज क्या है एज है बात रहता शिश्टी टूँ जी अदिखे ये जादा है बहुत ख्यार लखी अपना और अपने जिसम से चर्बी कम करिये खून की चर्बी आपको पता नहीं के आप मोटे हैं या पतले हैं लेकिन खून में चर्बी तो होती है इस उमर में और अक्सर हमारे दिल की जो रगे हैं नसे हैं नर्व हैं उन में चर्बी भर जाती है जिसकी वज़े से हमारा दिल जब खून को पंप करता है दिल एक पंप है तो उसे गाड़ा खून मिलता है और फिर दिल की रगें भी ब्लॉक होनी शुरू हो जाती है तो वो गाड़ी चीज़ फैकने में या ब्लॉकिज़ की वज़े से वो बहुत मेहनत करता है और चर्बी कम करने के लिए कोई नुस्खा लें लेसन खाते हैं तो पांच-छे लेसन रोज खाया करें मुझे भी खाने पड़ते हैं रोज़ाना नाच्टे में मेरे सामने पांच-छे लेसन आ जाते हैं और मैं एक निवाले में एक चबा के खाता हूँ पिर खाना खाता हूँ तो एक बार मेरा कॉलिस्टॉल बढ़ाता बीपी बढ़ाता उसके बाद कभी नहीं बढ़ा ये आप भी शुरू कर सकते हैं और इसको चर्बी को कम करने के लिए बीपी को कंट्रॉल करने के लिए अगर 6-7 महीने जैतून का सिर्का रोजाना पानी में मिलाकर तीन चोटे चाय के चमच पिया जाए तो आपको इससे निजात मिल सकती है आईए बात करते हैं नेक्स कॉलर से नीलू शरूंकर है यूपी से स्वागत है आपका नीलू जी करते हैं जी जी करणे हैं कुछ भी खाता हूं तो आईसे हैं सरीज पूरा पसिन पसिन हो जाता है अगर अंदर कुछ नम भूटता है एज क्या है आपकी फोट्पे थातिफोर लेना हैं इम्निटी की दवाएं इम्निटी की दवाएं लेनी हैं और तीन चार खजूर रोजाना सुबा शाम खाया करें अच्छे किसम खजूर चाहें तो दूद में उबाल के ले सकते हैं खजूर ना मिले तो छ्वारा दूद में उबाल का रोज लिया करें और एक दवा है इम्निटी के लिए वो रोगी हों या निरोगी हों अगर रोजाना एक या दो खुराक ले लिया करें तो उन्हें की इम्निटी जरूरत की मताबिक होती है माजून आर केर सुबा शाम एक एक चमच गरम पानी से लें और पांच बार गरम पानी पीएं जो आपको फाइदा मुम्किन है